हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं allstudyeasily चैनल। आज हम पढ़ेंगे मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक जो आपका क्लास टेंथ में पूछता है, ठीक है ना। ये आपका एक या दो नंबर का क्वेश्चन बनता है और ये sst का यानी कि सामाजिक विज्ञान का है। देखिए क्वेश्चन है, रिंडरपेस्ट क्या है, इसका पशुओं पर क्या प्रभाव पड़ा। ठीक है, एक या दो नंबर का ही आपका क्वेश्चन बनेगा। आपको देखिए इसको समझना है, रटना नहीं है। ये पशुओं में महामारी आई थी, ठीक है ना, इसी को हम रिंडरपेस्ट कहते हैं। देखिए अब मैं आपको समझाती हूँ। पशु महामारी या रिंडरपेस्ट पशुओं को लगने वाला एक विषाणु जनित संक्रामक रोग था। क्या था ये? विषाणु जनित संक्रामक रोग था, यानी कि एक दूसरे से फैलने वाला रोग था। ये किसमें होता था? पशुओं में होता था, ठीक है। ये एक महामारी थी, जैसे कोरोना वायरस आया था ना, कोरोना वायरस धीरे धीरे क्या है पूरे विश्व में यानी कि हमारी पूरी दुनिया में फैल चुका था। वैसे यही ये भी था कि ये जानवरों में फैल गया था, जितने भी जानवर थे उन सब में फैल फैल गया था, ठीक है ना। जो एशिया के पशु थे वो अफ्रीका आ गए थे, तब ये क्या फैल क्या हुआ था, ये बीमारी और भी पशुओं में फैल गई, जैसे गाय भैंस हो गई, ठीक है ना। तो देखिए फिर से, पशु महामारी या रिंडरपेस्ट पशुओं को लगने वाला एक विषाणु जनित संक्रामक रोग था। था यानी कि पहले था, ठीक है ना, है नहीं अभी, था, अब तो ये खत्म हो गया पूरी तरीके से, ठीक है, जो अब विश्व से समाप्त हो चुका है, ठीक है ना, जो क्या है अब विश्व से समाप्त हो चुका है, जो मैंने अभी आपको बताया, ओके। और देखिए अगर आपको मेरी वीडियो से समझ में आ रहा है, मेरी वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रह रही है, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है, और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। बेल आइकन प्रेस करना इसलिए कहा जाता है कि जब भी हम कोई भी वीडियो पोस्ट करें उसका सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको है, यानी कि इस टाइम हमने कोई वीडियो पोस्ट करी है, क्योंकि आपका एग्ज़ाम बहुत ज़्यादा नज़दीक आ गए हैं बोर्ड वालों के भी और नाइन्थ और इलेवेंथ क्लास के भी। और भी आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स की वीडियो चाहिए तो एंड स्क्रीन और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एक बार आप मेरी प्ले लिस्ट चेक कर लीजिएगा, मैंने वहाँ अलग अलग प्ले लिस्ट बनाई है, नाइन्थ की अलग है, इलेवेंथ, ट्वेल्थ, टेंथ, इन सब की अलग अलग बनाई है, आप वहाँ से देख लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए आगे, यह भैंस एवं कुछ अन्य पशुओं को लगता था। क्या है अभी जो मैंने भी आपको बताया, भैंस और गाय, ठीक है, कुछ अन्य पशु यानी कि जो और भी पशु हैं उनमें लगता था, ठीक है। इस रोग से ग्रसित पशुओं को ज्वार, अतिसार, पोकनी या डायरिया, मुंह से लार टपकना आदि लक्षण देखने को मिलते थे। इसमें क्या कहा होता था, जानवरों के उनको ज्वार यानी कि बुखार आ जाता था, ठीक है ना, डायरिया हो जाता था, मुंह से लार टपकने लग जाती थी। और भी कारण है, जैसे आंखें लाल हो जाती थी, ठीक है ना, उनका मुंह सूजने लग जाता था, नाक बहने लग जाती थी। तो ये सब लक्षण उन जानवरों में देखने को मिलते थे। इसी को हम रिंडरपेस्ट कहते हैं, ठीक है ना। समझ में आया होगा आपको। और बता दूं ये किस तरीके से फैलता था। ये पैर देखा होगा आपने, गाय भैंस के पैरों में जो खुर होते हैं नीचे के पत्थर से लगते हैं, ब्लैक कलर के पत्थर से लगते हैं गाय भैंस के सबसे पैर का नीचे वाला हिस्सा जिसे हम खुर कहते हैं, ठीक है ना, उसमें क्या लग जाता था, कीड़ा लग जाता था। और वो कीड़े से क्या है, धीरे धीरे पशु का शरीर पूरा खराब होने लग जाता है, यानी कि पैर से स्टार्टिंग होती थी, पूरे शरीर में वो रोग फैल जाता था, कीड़े लग जाते थे, ठीक है। उससे जानवर बीमार हो जाते थे, उन्हें बुखार आ जाता था, नाक बहने लग जाती थी, मुंह से राल टपकने लग जाती थी, आंखें लाल हो जाती थी, ठीक है, और जानवर कमज़ोर हो जाता था। और पंद्रह से या ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह भी नहीं, एक हफ्ता या फिर दस दिन में पशुओं की मौत हो जाती थी, ठीक है ना। इसी को कहते हैं रिंडरपेस्ट। तो समझ में आया होगा आपको रिंडरपेस्ट क्या है। तो इससे क्या होता है, नब्बे प्रतिशत, ठीक है ना, नब्बे प्रतिशत जानवर मर गए थे, ठीक है। ओनली बचे कितने थे, टेन परसेंट बचे थे, ठीक है। अब जब जानवर मर गए तो जो वहाँ के मवेशी थे, जो मानव थे, वो क्या थे, जानवरों पे ही डिपेंड थे, ठीक है। उन्हीं से उनकी रोजी रोटी चलती थी, उनके अब साधन ही समाप्त हो गए हैं, तो क्या है, उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई थी वहाँ के मवेशियों को, ठीक है। आपका एक नंबर का क्वेश्चन भी पूछेगा, जैसे रिंडरपेस्ट में कितने प्रतिशत जानवर मारे गए, तो आप लिखोगे नब्बे प्रतिशत जानवर मारे गए थे, ओनली टेन परसेंट बचे थे पशु, ठीक है ना। आई होप समझ में आया होगा आपको। मेरी वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबाएं और शेयर लाइक कमेंट करना भी ना भूलें। कोई भी डाउट हो आप मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, ठीक है। मैं आपके क्वेश्चंस का ज़रूर आंसर दूंगी और ऑल द बेस्ट अभी से कह रही हूँ आपको, क्योंकि पेपर आपके आ ही चुके हैं, ठीक है। अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Thank you.